भाई खानजादी के साथ एक बड़ी गलती हो चुकी है एक गलती के चलते खानजादी जो है अपने गेम को खराब कर रही है आखिर कैसे चलिए जानते हैं हला दोस्तों मैं हुकोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं फीफा फूस वेरकल का एपिसोड देखा होगा आपने खानजादी काफी एक्टिव नज़र आई आईश्योरिया से फायट करती हुई नज़र आई और इहां पर जिसके बाद अब शेक के खिलाफ भी नज़र आ थी दोनों के बीच में भाय किस भी हुआ और प्रॉपर सामडा रहा था अब यहां पर खानजादी को अगर यह बात बुरी लगती है कि लोग मुझे ऐसा क्यों बोलते हैं कि आप रात में अब शेक के साथ पेट पे होते हो कंबल में होते हो पता नहीं क्या करते हो इस तरी तो हर कोई तुम्हारी बातों पर विश्वास करेगा ऐसे नहीं करेगा जैसी तुम हरकते करती हो जैसा तुम दिखती हो जो तुम कभी आबिशेक के खिलाफ हो जाती हो फिर यहां पर रात में आप कुछ करते हैं तो खानजादी ने कल जो किया है वो बहुत गलत किया और का इसी वज़े से गेम खराब भी हो सकता है हाला कि खांजादी के फांस सपोर्ट भी कर रहे हैं लेकिन खांजादी के फांस भी इस बार से दुखी हैं कि जब आपको अब शेख से दूरी बनाने के लिए कहा गया आप खुद बोलती हैं कि मैं शेख के खिलाफ हूँ हम दोनो बस नॉर्मल दोस्त हैं अब दोस्त दोस्त बोल के कमल के अंदर अगर किस हो जाए तो फिर ये चीज़ तो भाई जनता भी नहीं देखेगी जनता भी दुखी होगी कही नहीं तो खांजादी ने कल रात में शेख के साथ किस किया और साफ साफ बिग बॉस की जो कैमरा थी पूरा फोकस किया जा रहा था हाला कि कमल के अंदर था कमल के बाहर नहीं था लेकिन यहां पर पूरा फोकस किया जा रहा था अब वैसे तो ईशा और चिंटू भी करते रहे तो उनके उपर क्यामरा फोकस नहीं किया जाता है लेकिन खांजादी से तो भाई बिग बॉस भी फिर अब शीक को किसकर ये ये सही है अब हमारा कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं बिग बॉस तो रिलेजेन अपडेट्स को जानने के लिए चैनल से जुड़े रहें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले